Chapter 53 of devil little honey. Vivaan और माही वहाँ से निकल चुके थे। वहीं राहा अब कॉलेज के गेट के बाहर खड़ी थी और सामने का नज़ारा देख रही थी। तभी राह की नज़र सड़क पर चल रहे एक प्यारे से बिल्ली के बच्चे पर गई। वो छोटा सा बच्चा सफ़ेद रंग का था, जो कि बहुत प्यारा था। राह को शुरू से ही बिल्ली के बच्चे बहुत पसंद आते थे। राह की आँखों में चमक आ गई। वो उस बिल्ली के बच्चे को पकड़ने के लिए आगे गई। वो आगे आगे बढ़ने लगी। राह की ये होश ही नहीं था कि वो रोड के बीचों बीच आ गई है। उसने दबे पाँव जाकर उस बिल्ली के बच्चे को अपने हाथों में उठा लिया और उसके साथ खेलने लगी कि तभी राह की और एक येलो कलर की स्पोर्ट्स कार बेहद तेज़ी से उसकी तरफ़ बढ़ रही थी। इधर राह जो उस किट्टी के बच्चे के साथ खेल रही थी, उसकी नज़र जैसे सामने आई, सामने से आ रही कार पर गई, वो चीख उठी और कार राह के पास आकर रुक गई। अगर वो कार अभी ब्रेक नहीं लगाती तो शायद राह का एक्सीडेंट हो जाता। वहीं विवान और माही एक साथ कार में बैठे थे और माही को विवान के साथ एक ही कार में बैठने में बहुत अजीब सा महसूस हो रहा था। साथ ही साथ उसका दिल उसका साथ ना देकर बहुत तेज़ धड़क रहा था। माही विंडो से बाहर देख रही थी। कार में एकदम खामोशी पसरी हुई थी कि तभी विवान ने माही को देखते हुए चुप्पी तोड़ते हुए कहा, मैं साइकोलॉजिस्ट नहीं हूँ, इसलिए मैं तुम्हारा दिमाग नहीं पढ़ सकता। विवान की बात सुन माही ने झिझकते हुए विवान को देखा। विवान ने उसकी आँखों में देखा और बोला, तुम्हारे घर का रास्ता? विवान की माँ बात सुन माही ने एक राहत की सांस ली और धीरे से बोली, आगे से लेफ़्ट और फिर सीधा जाना है। माही को बात सुन विवान हंसने लगा। माही ने उसे घूर कर देखा तो विवान अपनी हँसी रोकते हुए बोला, सॉरी। माही विवान से मुँह फेर कर बाहर झांकने लगी। तभी विवान ने एक बार फिर से कहा, पूछोगी नहीं सॉरी किस लिए? माही, किस लिए? विवान ने कार पर ब्रेक लगा दिया। माही ने बाहर की ओर देखा, अभी उसका घर नहीं आया था। उसने विवान को देखा जिसने अपने कान पकड़े हुए थे। माही कुछ बोल पाती उससे पहले विवान बोला, विवान I am sorry, मुझे पता है मुझे तुम्हारी मर्ज़ी के बिना तुम्हें किस नहीं करना चाहिए था। विवान की बात सुन माही की आँखों में आँसू भर आए। विवान ने तुरंत उसके चेहरे को अपने हाथों में थाम लिया और प्यार से उसकी आँखों में देखते हुए बोला, विवान प्लीज़ नहीं रोना, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता तुम्हारी आँखों में आँसू देखकर। माही ने विवान की पकड़ से खुद को छुड़वाने की कोशिश की तो विवान ने उसकी, उसके चेहरे पर अपनी पकड़ और मज़बूत करते हुए कहा, विवान पर क्या करूँ यार, पहली बार प्यार हुआ है मुझे। अब जब से तुम्हें देखा है तो इस दिल को एक सुकून सा मिलता है। अब जब मैंने तुम्हें किसी और के साथ देखा था तो मेरा खून जल गया। माही ने रोते हुए विवान के हाथ पकड़ अपना चेहरा उससे दूर करते हुए कहा, माही, नहीं, मैं तुमसे प्यार नहीं कर सकती और ना ही मैं किसी और से भी करूँगी। विवान, पर क्यों? माही ने माही ने गुस्से से विवान को देखा और बोली, नहीं करना मुझे तुमसे, क्योंकि तुम सब लड़के एक जैसे होते हो, एक जैसी। नफरत है मुझे प्यार के नाम से, नफरत है और अब मुझे अभी के अभी यह उतार दो, मैं खुद चली जाऊँगी। माही कार को खोलने लगी, पर कार लॉक थी। विवान ने एक गहरी सांस ली और खुद को संभालते हुए बोला, मैं तुमसे अब कुछ नहीं पूछूँगा, पर अभी तुम मेरे साथ चलो, क्योंकि एंजल कॉलेज के बाहर तुम्हारा वेट कर रही है। माही रुक गई और अपनी नज़र नीचे झुका ली। विवान ने एक बार फिर गाड़ी को शुरू किया और माही के घर की ओर ले गया। उसके दिमाग में बस यही सवाल घूम रहा था कि आखिर क्यों माही किसी से प्यार नहीं कर सकती, क्यों उसे क्यों उसे प्यार के नाम से ही इतनी नफरत है, आखिर क्या हुआ है ऐसा उसके साथ जो वो लड़कों के बारे में ऐसा सोचती है। दूसरी ओर रानी जब अपने आप को सही सलामत पाया तो उसने धीरे से अपनी आँखें खोली और उस बिल्ली के बच्चे को अपने सीने से अलग किया। तभी उस स्पोर्ट्स कार का फ्रंट गेट खुला और लगभग तीस से इकतीस साल का आदमी ब्लू शर्ट और ब्लैक पैंट पहने बाहर आया और गुस्से में बोला, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई वेदांत बख्शी का रास्ता रोकने की? मरना है तो कहीं और जाकर मरो, किसी और के सा कार के सामने। वेदांत की इतनी तेज आवाज़ सुन राह सहम गई और कांपते हुए उठी और धीरे से बोली, सॉरी, मैं मैं वो। तभी एक तेज हवा का झोंका आया और राह के बाल को उसके चेहरे से उड़ाता हुआ ले गया। जैसे ही वेदांत ने राह के चेहरे को देखा, वो इस राह के चेहरे में ही गुम हो गया। दो छोटियों के साथ कॉलेज यूनिफॉर्म में और हाथ में एक प्यारा सा बिल्ली का बच्चा और कंधे में एक बैग टांगा हुआ। राह डरते हुए भी काफ़ी प्यारी लग रही थी। राह को देख अपने आप उसके चेहरे पर एक तिरछी मुस्कान आ गई। वहीं राह ने डरी हुई नज़र उठाकर सामने मैदान को देखा। गेहुआ रंग, लिन बॉडी, चेहरा भी ठीक ठाक था देखने में, तो वो भी काफ़ी अच्छा लग रहा था। पर राह ने राह ने तो एक इससे भी ज़्यादा हैंडसम चेहरा देखा था और वो था चिराग। चिराग के मामले में वेदांत कम ही था। राह ने वेदांत पर ध्यान नहीं दिया और एक बार फिर से बोली, सॉरी, मैं वो बस इस बच्चे के साथ खेल रही थी। राह की मीठी आवाज़ सुन वेदांत अपने ख्यालों से बाहर आया और राह के चेहरे को देखने लगा, जो भी नीचे झुका हुआ था। वेदांत ने कहा, तुम्हारा नाम क्या है? राह की आंखों में आंसू आ गए। अब उसे लग रहा था कि वेदांत इसके बारे में पता कर उसके फैमिली को सब बता देगा, इसलिए राह ने रोते हुए कहा, प्लीज़ माफ़ कर दीजिए, आगे ऐसा नहीं करूँगी। राह के एकदम रोने से वेदांत सकपका गया और हैरानी से राह को देखने लगा। तो कौन है वेदांत और क्या करेगा वो राह के साथ, और क्यों करती है माही प्यार से इतनी नफरत? जानने के लिए बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में। Chapter fifty four of devil little honey. इधर राह रोने लगी। सामने खड़ा वेदांत सकपका गया कि आखिर उसने ऐसा क्या बोल दिया जो राह रोने लगी। वेदांत उसकी ओर बढ़ते हुए बोला, तुम रो क्यों रही हो? राह, आप मेरी कंप्लेंट मेरी फैमिली से करेंगे ना, इसलिए। राह इस वक्त बहुत प्यारी लग रही थी और वेदांत की नज़रें तो उस पर ठहर गई। उसकी नज़रें राह पर से हट ही नहीं रही थी और उसके चेहरे पर वो तिरछी मुस्कान बरकरार थी। वेदांत, नो सिलिकल, मैं तुम्हारी कंप्लेंट नहीं करूँगा, आओ मेरे पास आओ। इतना कह वेदांत राह की ओर बढ़ने लगा। अब राह को ना जाने क्यों वेदांत की इंटेंशन गलत लगने लगे। इधर वेदांत उसे पकड़ पाता इससे पहले राह वहाँ से भाग गई। वेदांत उसके पीछे जाने को हुआ कि तभी उसकी नज़रें राह पर गई जो कॉलेज के अंदर जा रही थी। ये देख वेदांत अपने सीने पर हाथ फिराते हुए बड़ी शैतानी आवाज़ में बोला, ओह तो ही यहाँ पर दिया। हम्म, बहुत सी लड़कियाँ देखी हैं पर तुम्हारे जैसी पहली बार देखी है। ओके मैं सिलिकल, तो इनसे मिलिए, ये है वेदांत। इनका पूरा नाम वेदांत बख्शी है। ये इंडिया की एक कंपनी के मालिक हैं जो कि इनके पिता की है। वेदांत एक प्ले बॉय किस्म का इंसान है और सबसे मुख्य बात वेदांत ने अपने अतीत में कुछ ऐसे कारनामे कर रखे हैं जिससे ये और चिराग एक दूसरे के कट्टर दुश्मन है। अब ऐसा क्यों है ये तो आपको आगे पता चलेगा। खैर, अभी वेदांत की गंदी नज़रों में मासूम सी राह आ चुकी है। वैसे तो उसने अपने जीवन में बहुत ही सी बहुत सी सुंदर लड़कियां देखी थी, पर राह कुछ अलग थी। उसकी मासूमियत, उसका वो भोलापन, पर जिससे एक और जो एक बार देख ले तो एक पत्थर भी पिघल जाए। पर यहाँ पर तो वेदांत था।
तो क्या करेगा वेदांत राह के साथ? कुछ बदतमीजी करेगा और ये बात जब चिराग को पता चलेगी तो वो क्या करेगा? इधर राह भागते हुए वापस से कॉलेज के अंदर आ गई। उसके हाथ से वो बिल्ली का बच्चा छूट चुका था। राह को बहुत गुस्सा आया और उसने अपनी मुट्ठियाँ पीसते हुए खुद से बोली, राह, पता नहीं कौन था, मेरे पास आने की कोशिश कर रहा था। उसकी वजह से मेरी किटी भी भाग गई। आने दो अभी को, इसकी ना शिकायत करूँगी, फिर मेरे डेविल अभी इसे नहीं छोड़ेंगे। राह ये खुद से बड़बड़ा ही रही थी कि तब तक वहाँ पर विवान की कार आकर रुकी। राह ने उस और दिखा। माही जल्दी से अपने हाथ पे एक बैग लेकर उतरी और सिर झुकाए राह के पास आई। वही विवान भी कार से उतर कर बाहर आया। राह ने माही से कहा, ले आई तू नोटबुक? माही ने बस अपना सिर हाँ में हिला दिया। वहीं विवान तो बस उससे ही एकदम देख रहा था। जैसे ही राह की नज़र विवान पर गई तो वो उसकी नज़रों का पीछा करते हुए माही पर आकर रुकी। राह अजीब नज़रों से उन्हें देखने लगी। अगले ही पल वो सब समझ गई और वह मुस्कुरा उठी और उसने माही से कहा, माही तू क्लास पे जा, मैं ना अभी आती हूँ। राह की बात सुन माही झट से वहाँ से भाग गई और पीछे खड़ा विवान माही को जब तक जाता देखता रहा जब तक वो उसकी आंखों से ओझल नहीं हो गई। तभी राह ने शरारत से विवान के चेहरे के आगे चुटकी बजाते हुए कहा, चली गई वो। विवान राह को देखने लगा जो उसे शरारत से देख रही थी। विवान झेप गया और बोला, क्या बोल दिया, चल मैं जा रहा हूँ, शाम को लेने आऊँगा। राह ने जल्दी से विवान का हाथ पकड़ते हुए रोका और बोली, अरे रुक जाओ मेरे प्यारे भैया, क्या चल रहा है ये सब? मैं सब समझ गई, इसलिए मुझे झूठ मत बोलना। विवान, क्या बकवास करिए रहा, जा क्लास पे जा, फालतू बात मत कर, लेट हो जाएगी। रहा बोला ना झूठ नहीं। विवान ने राह के चेहरे को देखा और ऐसा चेहरा बना लिया जैसे उसकी चूड़ी पकड़ी गई और वह धीरे से बोला, एंजल, हाँ माही मुझे पसंद है। विवान की बात सुन राह ने खुशी से उसे गले लगा लिया और बोली, मैं आपसे बहुत नाराज़ हूँ, यहाँ तक बात पहुँच गई और आपने मुझे नहीं बताया, यहाँ तक कि माही ने भी नहीं। विवान, बात आगे बढ़े तब ना, तेरी दोस्त मुझसे अच्छे से बात भी नहीं करती। रहा, हम्म पता है। विवान, क्या? राह राह उदास होकर बोली, हाँ क्योंकि माही को प्यार से नफरत है ना। विवान, तुझे ये बात पता है? प्लीज़ मुझे बताना ऐसा क्यों है? रहा, भैया ये तो मुझे माही नहीं बताया था, पर अभी मुझे लेट हो रहा है ना, इसलिए आपको जल्दी से बता दी हूँ, ठीक है? माही की ना एक बड़ी बहन थी, उनका नाम था इशिका। इशिका ने अपने मनपसंद लड़के से शादी कर ली थी। तो माही के पेरेंट्स ने माही की बड़ी बहन से सारे रिश्ते तोड़ दिए थे और वहाँ से अपने पति के साथ चली गई। बेचारी माही को ये बहुत बुरा लगा क्योंकि वो उनसे बहुत प्यार करती थी। विवान, थी मतलब? रहा।
हाँ क्योंकि ना उन दोनों की शादी कुछ दिन तो अच्छी चली, पर फिर ना इशिका दीदी के हस्बैंड थे, वो उन्हें मारने पीटने लगे और ये बात इशिका दीदी माही को फ़ोन पर बता दी थी। बाद में इशिका दीदी को पता चला कि उन्होंने सिर्फ़ पैसों के लिए उनसे शादी करी थी और फिर वो इशिका दीदी को छोड़कर चले गए और उन्होंने दूसरे अमीर आदमी से शादी कर ली। विवान बहुत गौर से राह की बातें सुनते हुए बोला, और रहा। और फिर जब ये बात इशिका दीदी को पता चली तो उन्होंने सुसाइड कर ली और इन सबसे माही को लगता है कि ये सब गलती उसकी है। अगर वो पहले ही उसके पेरेंट्स को बता देती तो शायद उसकी दीदी ज़िंदा होती। और इसलिए भी उसे ना प्यार से नफरत है और वो सब लड़कियों को एक जैसा मानती है। कहते कहते राह की आँखों में आँसू आ गए। विवान ने राह के आँसू पोंछ कर कहा, माई एंजल, कोई बात नहीं, हम दोनों मिलकर माही को खुशी, खुश रहना सिखाएँगे। राह मुस्कुरा दी और बोली, सच्ची, पर कैसे? विवान, बस वही सोच रहा है। विवान की बात सुन राह ने अपना माथा पीट लिया और बोली, अरे भाई, क्या आप भी, चलो मैं आपको एक आइडिया देती हूँ। असल में ना माई को समुंदर में चाँद को देखना बहुत अच्छा लगता है, तो आप उसे वहाँ ले जाओ, वो खुश हो जाएगी। विवान, नहीं होगी, वो मुझे गलत समझती है। रहा, पर प्यार किया है तो ये सब तो करना पड़ेगा भाई। विवान, तू भी चल। राह हैरानी से, क्या मैं क्यों चलूँ, मुझे कबाब में ना बोन नहीं बनना। विवान ने राह के माथे पर चपट लगाई और बोला, बोन नहीं हड्डी, और सुन प्लीज़ चलना माही ना, मैं माही को प्रपोज़ करूँगा अच्छे से और वो मेरी बात नहीं मानेगी, तू भी चलना। राह को एक आइडिया आया और वो बोली, अच्छा ठीक है, पर मैं सिर्फ माही को वहाँ पर लेकर आऊँगी और फिर वहाँ से गायब हो जाऊँगी, फिर बाद में आप उसे अपने साथ घर ले जाना। विवान राह को गले लगाते हुए, thank you so much my angel. राह, चलो अब मुझे क्लास में जाना है। विवान राह को एक फ्लाइंग किस देता हुआ वहाँ से चला गया। राह ने ऊपर आसमान में देखते हुए बोली, गौर जी मेरे बुद्धू से विवान भाई को थोड़ा सा स्मार्ट बना दो ना प्लीज़। राह कॉलेज के अंदर जाने लगी, तभी उसे ऐसा लगा जैसे उसे कोई देख रहा है। राह ने पीछे मुड़कर देखा, वो डरने लगी क्योंकि उसके पीछे, उसके ठीक पीछे कुछ दूरी पर वही येलो स्पोर्ट्स कार खड़ी थी। ये देख राह झट से कॉलेज के अंदर चली गई। वहीं उस कार की फ्रंट सीट पर बैठा विवान ने किसी को कॉल करा और बोला, आज रात कुछ आदमी रात को समुंदर के किनारे चाहिए। तो क्या करना चाहता है विवान समुंदर के किनारे जाकर, जहाँ पर राह जाएगी, क्या होगा आगे जानने के लिए बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में।